Now let us see what is Java and why we use Java. So in 1970s पहली programming language जो हम लोग यूज़ किया था, जो कॉमर्शियली सबसे ज़्यादा हम लोग जो यूज़ कर रहे थे वो थी आपके पास सी लैंग्वेज। सी लैंग्वेज 1970s पे हम इसको क्रिएट किया था, राइट। अब जो सी लैंग्वेज है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल लैंग्वेज थी। उसके अंदर बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट थे जहाँ पर हम पॉइंटर्स को यूज़ कर सकते हैं, अलग अलग डेटा वेरिएबल्स वहाँ पर अवेलेबल है, हमारे पास फॉर लूप है, वाइल लूप है, हमारे पास स्ट्रक्चर्स है, we have so many different kind of concepts जो हम सी लैंग्वेज पे हम लोग कर सकते थे। And that is why C language was so powerful, वो इतनी ज़्यादा पावरफुल लैंग्वेज थी। अब उस सी लैंग्वेज को हम और ज़्यादा पावरफुल बनाने के लिए हमने एक न्यू लैंग्वेज को हमने यहाँ से बनाया जिसको बोलते हैं सी प्लस प्लस। यानी कि सी के कॉन्सेप्ट को हम लोग यूज़ करने वाले हैं, लेकिन उसके साथ साथ हम कुछ और कॉन्सेप्ट्स को हम लोग यहाँ पर ऐड करेंगे, जैसे ऑब्जेक्ट्स, उसी तरीके से ऊप्स के जो कॉन्सेप्ट्स हैं, इनकैप्सुलेशंस वाले कॉन्सेप्ट्स हैं, वो सभी जो है हमने सी प्लस प्लस के अंदर हमने यहाँ से यूज़ किया। So obviously everything that we can do in C language, वो सभी चीज़ें हम सी प्लस प्लस में भी कर सकते हैं। और कॉमर्शियली जो सी प्लस प्लस है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल लैंग्वेज बनी, और जो सी प्लस प्लस है नाइनटीन एटीज़ के अंदर हमने सी प्लस प्लस लैंग्वेज को हमने बनाया था। और इस समय पर एट दिस टाइम ऑल्सो देखो सी लैंग्वेज जो है वो पचास साल हो चुके हैं, पचास साल से भी ज़्यादा साल हो चुके हैं। उसी तरीके से जो सी प्लस प्लस है वो इस समय पर फोर्टी, फोर्टी फाइव ईयर्स हो चुके हैं सी प्लस प्लस में। इस समय पर भी बहुत सारी कंपनीज जो हैं वो सी प्लस प्लस कोड को ही यूज़ करते हैं। जैसे अगर आप एस क्यू एल को यूज़ करते हैं, एस क्यू एल का जो कोर है वो हमने सी प्लस प्लस पे हमने उसको यूज़ किया था। अब उसी तरीके से उसको और ज़्यादा पावरफुल बनाने के लिए हमने एक new create, we have created a new kind of language जिसको हम बोलते हैं Java. और Java नाइन्टीज़ नाइन्टी फाइव के आसपास हमने Java को हमने क्रिएट किया था। और वो जो Java है वो पूरा स्टार्टिंग से ही, मतलब बेसिक से ही हमने उसको क्रिएट किया था। जैसे सी और सी प्लस प्लस था, पहले सी था, सी के ऊपर हमने कुछ इम्प्रूवमेंट करी है ताकि हम सी प्लस प्लस को बना पाए। लेकिन जब हम Java की बात करते हैं तो बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल ग्राउंड, ग्राउंड से हमने Java लैंग्वेज को हमने बनाया। लेकिन हमने ध्यान देखा, हमने देखा because C, C plus plus was so powerful, उसके अंदर इतने सारे कॉन्सेप्ट हमारे पास है, इसी वजह से हमने Java के अंदर हम वो सभी चीज़ें जो सी, सी प्लस प्लस थे वो सभी चीज़ें मैंने कोशिश किया कि वो सभी चीज़ें Java में भी अवेलेबल हैं और Java को और थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट हम लोग वहाँ से कर पाएँ।
Obviously Java is a different language, C plus plus is a different language, लेकिन उसके हमने कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स को हमने वहाँ से यूज़ किया है, जैसे हम पॉइंटर्स के कॉन्सेप्ट को यूज़ करते हैं। So we can work on pointers in C and C plus plus, लेकिन पॉइंटर्स जो है हम Java पे यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि Java will try to make Java as more secure. Java जो है वो ज़्यादा सिक्योर है, तो इसी वजह से हमने Java को क्रिएट किया। अब जनरली 1995 पे Java को बनाया, उसके बाद फिर माइक्रोसॉफ्ट ने एक न्यू लैंग्वेज को हमने बनाया जिसको बोलते हैं सी शार्प। अब तक भी Java जो है वो अब तक लगभग 30 इयर्स के आसपास होने वाले हैं, लेकिन फिर भी वो उससे भी ज़्यादा पावरफुल होते जा रहा है। उतने ही ज़्यादा कोड जो है, बहुत सारे प्रोग्राम जो है वो इस समय पर अभी भी Java पे ही हम लोग क्रिएट कर रहे हैं। Java is a very powerful programming languages and it was created in 1995। उसको 1995 में हमने इसको क्रिएट किया था। It is owned by Oracle और इस समय पर भी 3 बिलियन डिवाइसेस जो है वो Java पे एग्जीक्यूट कर रहे हैं, मतलब रन कर रहे हैं। Java से आप बहुत सारी एप्लीकेशंस आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं, जैसे आप मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट आप करना चाहते हैं, आप डेस्कटॉप एप्लीकेशंस आप क्रिएट करना चाहते हैं, आप वेब एप्लीकेशंस आप बनाना चाहते हैं, आप वेब सर्वर्स आप यूज़ क्रिएट करना चाहते हैं, गेम्स आप क्रिएट करना चाहते हैं। There are so many things that we can do on Java. Java जो है it works on different platform, यानी कि विंडोज़, मैक, लाइनक्स, एंड्रॉयड। तो there are so many different kind of platform जहाँ पर हम Java पे हम लोग इस पर काम कर सकते हैं। Secondly, it is one of the most powerful programming language in the whole world, और उसकी जो डिमांड है इस समय पर भी Java की जो करंट मार्केट में बहुत बड़ी नीड है Java की। They look for Java developers. It is easy to learn, बहुत ईजीली आप इसको अर्न, लर्न कर सकते हो। क्यों? क्योंकि सी, सी प्लस प्लस का जो कॉन्सेप्ट है वो सभी हमने Java में भी हमने यूज़ किया है, इसी वजह से सिंटेक्स है वो बिल्कुल सिमिलर है। उसके अलावा इट इज़ ओपन सोर्स, जो Java जो है वो ओपन सोर्स है, it is free of cost. आप इस कोड को अप, अपग्रेड भी कर सकते हैं, कुछ चेंजेस भी आप वहाँ से कर सकते हैं। It is very secure, it is very fast and it is very powerful. It's a huge community that support millions of developer जो इस समय पर Java पे काम कर रहे हैं। And Java is object oriented programming language, और जहाँ से आप कोड को यूज़ भी कर सकते हैं, रीयूज़ भी कर सकते हैं। उसकी जो डेवलपमेंट कोर्स कॉस्ट है वो काफ़ी कम होता है, क्योंकि बहुत सारे डेवलपर्स इस समय पर Java पे ही काम कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली इसी वजह से जो डेवलपमेंट कॉस्ट है वो कंपैरेटिवली कम रहती है।
And it is Java is very you know close to C plus plus, it is very close to C sharp. और इसी वजह से अगर आप कभी Java पे काम कर रहे हैं तो it is very easy for you to shift to C sharp. So that is why we use Java, and Java is one of the very powerful language.